नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Cricket Bolt में। दोस्तों आज हम बात करते हैं एक ऐसे विदेशी खिलाड़ी की जिन्होंने विदेशी में न खेलकर इंडिया की Cricket टीम में खेलना पसंद किया, जिनका नाम है robin singh. Robin singh का असली नाम रोविंदर राम नारायण सिंह था, जिनका जन्म चौबीस सितंबर उन्नीस सौ तिरसठ को त्रिनाद में हुआ था। Robin singh ने सात साल की उम्र से ही Cricket खेलना शुरू कर दिया था और वह वेस्टइंडीज में स्कूल और क्लब लेवल पर Cricket खेलते थे। Robin singh ने एक इंटरव्यू में बताया कि एक बार इंडिया से हैदराबाद ब्लू नाम की Cricket टीम टूर्नामेंट खेलने वेस्टइंडीज आई थी। तब मैंने त्रिनाद की ओर से वह मैच खेला था। मेरी उस मैच में परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी रही। तब अकबर इब्राहिम नाम के एक शख्स ने मुझे इंडिया आने का ऑफर दिया। नब्बे के दशक में क्रिकेटर रोहित सिंह दो बातों को लेकर काफ़ी मशहूर हुए थे। एक तो वह वनडे के स्पेशलिस्ट खिलाड़ी थे और दूसरा वह फील्डिंग बहुत बढ़िया करते थे। ग्यारह मार्च उन्नीस सौ नवासी को Robin singh ने इंटरनेशनल Cricket में भारत के लिए अपना डेब्यू किया। और दोस्तों यहाँ पर किस्मत का खेल देखिए, डेब्यू भी किया तो उस टी उस देश की टीम के खिलाफ जहाँ पर वह जन्मे थे। वेस्टइंडीज़ के खिलाफ सीरीज खेलने के बाद Robin singh को टीम से ड्रॉप भी कर दिया गया और फिर सात साल बाद उनकी वापसी नहीं हुई। लेकिन इसके बाद साल उन्नीस सौ छियानवे में टाइटन का Robin singh ने फिर से वह टीम में आए और अपनी जगह पक्की करने का मौका उन्होंने हाथ से जाने नहीं दिया। जिसके बाद Robin singh दो हज़ार एक में एक नामी ऑलराउंडर के तौर पर टीम इंडिया से जुड़े रहे। साल उन्नीस सौ निन्यानवे के वर्ल्ड कप में भारतीय टीम का हिस्सा रहे और केपटाउन में श्रीलंका के खिलाफ खेले गए मैच में Robin singh ने इकतीस रन देकर शानदार पाँच विकेट भी लिए। Robin singh ने अपने करियर में कुल एक सौ छत्तीस वनडे मैच खेले, जिसमें उन्होंने दो हज़ार तीन सौ छत्तीस रन बनाए। इस दौरान उनका सबसे बड़ा स्कोर पूरे सौ रन थे। श्रीलंका के खिलाफ कोलंबो में साल उन्नीस सौ सत्तानवे में उन्होंने सौ रन बनाए थे। मद्रास यूनिवर्सिटी से अर्थशास्त्र में मास्टर यानी इकोनॉमिक्स की पढ़ाई करने वाले Robin singh साल दो हज़ार चार में Cricket से जब रिटायर हुए तो उसके बाद उन्होंने कोचिंग में भी हाथ आजमाए। टीम इंडिया के फील्डिंग कोच बनने से पहले वे भारत की जूनियर और ए टीम के भी कोच रहे हैं। जिसके बाद I P L में मुंबई इंडियंस को I P L में बारबाडोस ड्राई डेट्स के फील्डिंग के कोच भी बने हुए हैं। I P L के कुछ शुरुआती सालों में उन्होंने डेक्कन चार्जर्स टीम को कोचिंग भी दी थी। तो दोस्तों Cricket के मैदान में जब Robin singh fielding करने आते थे तो वह जॉन्टी रोड्स की तरह से ही फील्डिंग करते थे। तो दोस्तों Robin singh की इस शानदार करियर के लिए एक लाइक तो बनता है। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और सब्सक्राइब करें। मिलते अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।